हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका hacked week के फिफ्टींथ एपिसोड में। सो अगर सबसे पहले न्यूज़ की बात करें तो साइट्रिक्स ने 11 सिक्योरिटी फ्लॉज के लिए सिक्योरिटी पैचेस इशू किए हैं, जो कि इसके Citrix application delivery controller, gateway और S D WAN optimization edition networking products को अफेक्ट करते थे। सो गूगल का play protect मैकेनिज्म एक बार फिर से फेल हो गया है और इस बार सर्बीरस Banking Trojan एक करेंसी कन्वर्टर ऐप में मिला है जो कि गूगल प्ले स्टोर में अवेलेबल थी। सो 240 प्लस माइक्रोसॉफ्ट एजूर पर होस्टेड डोमेन हैक हो गए हैं और हैकर्स इन हैक डोमेन का यूज़ यूज़र्स को अनएक्सपेक्टेड कंटेंट जैसे कि malware, malicious Chrome extensions, online gambling और अडल्ट कंटेंट डाउनलोड करवाने के लिए कर रहे हैं। और इन हैक्ड वेबसाइट्स में Warner Bros, UNESCO, Toshiba, Xerox, Getty Images, Red Cross, Volvo, Honeywell जैसी साइट्स शामिल हैं। सो अगली न्यूज़ एक बार फिर से गूगल play protect के बारे में है। सो अब Joker Malware ने भी गूगल play protect की सिक्योरिटी को ब्रेक करके प्ले स्टोर की ऐप्स को इन्फेक्ट कर दिया है। सो जिन लोगों को नहीं पता है, Joker Malware वो मालवेयर है जो कि बिना यूज़र की परमिशन के ही आपके अकाउंट से प्रीमियम सर्विसेज को सब्सक्राइब करता है। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो 15 बिलियन यूज़र नेम और पासवर्ड जो कि ऑनलाइन डिजिटल सर्विसेज जैसे कि सोशल मीडिया अकाउंट्स, बैंक्स, ये सभी यूज़र नेम और पासवर्ड अंडरग्राउंड इंटरनेट मार्केट प्लेस पर सेल किए जा रहे हैं और ये सारे रिकॉर्ड्स एक लाख डाटा ब्रीचेस से इकट्ठे किए गए हैं। सो एक ऐसे इंसिडेंट सामने आया है जहां पे स्मार्ट वॉच की वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करके एक हैकर ने डेमेंशिया पेशेंट को ओवरडोज कर दिया और उसे लाइफ थ्रेटनिंग मैसेजेस सेंड किए। सो ड्रोन्स कितना बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। सो इसराइल की एक यूनिवर्सिटी ने एक ऐसी न्यूरल टेक्निक ढूंढी है जिसके कारण आप ड्रोन ओनर की लोकेशन निकाल सकते हो 73% एक्यूरेसी के साथ। सो जूम ऐप में एक ज़ीरो डे वल्नरेबिलिटी मिली है जिसके कारण अटैकर्स विक्टिम्स के कंप्यूटर्स पर आर्बिट्रेरी कोड एग्जीक्यूट कर सकते हैं जो कि विंडोज़ 7 या उससे पुराने वाले वर्जन पे काम कर रहे हैं। सो इंडियन यूज़र्स पर एक नया स्मिशिंग स्कैम हो रहा है जिसमें कि यूज़र्स को फेक टिकटॉक रिलेटेड ऐप्स के लिंक सेंड किए जा रहे हैं जो कि एक्चुअल में मालवेयर हैं और उस ऐप का नाम TikTok Pro बताया जा रहा है। सो अगर आपको ऐसा कोई लिंक आता है तो उस पर क्लिक ना करें। सो माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिस 365 यूज़र्स के क्रेडेंशियल्स को चोरी करने के लिए एक नया फिशिंग स्कैम चला हुआ है जिसमें कि यूज़र्स को जूम अकाउंट सस्पेंडेड नाम के फेक ईमेल्स आ रहे हैं जो कि एक्चुअल में फिशिंग ईमेल्स हैं। सो एक Cyber security researcher Girish Kumar जो कि इनकोड मिडल ईस्ट फर्म दुबई में काम करते हैं, सो उनका कहना है कि हम किसी भी चिंगारी यूज़र के अकाउंट को हैक कर सकते हैं और वो भी बहुत आसानी से, और उन्होंने ऐसा करके भी दिखाया। सो विनी ट्रोइया की breach monitoring site data wiper hack हो गई है और हैकर्स इस हैक डेटाबेस को ऑनलाइन सेल भी कर रहे हैं। सो बत्तीस साल के ट्रोरिस क्रॉफोर्ड को 3.8 इयर्स की सज़ा हुई, जिसपे कि यूएस मिलिट्री और वेटरन्स के अगेंस्ट आइडेंटिटी थेफ्ट और फ्रॉड का चार्ज था। सो अडोबी ने थर्टी न्यू सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी जो कि इसके पांच वाइडली यूज्ड एप्लीकेशंस को अफेक्ट करती थी, उनके लिए पैचेस रिलीज़ कर दिए हैं। सो जो इसमें ऐप्स शामिल थी वो हैं Adobe CC desktop application, Adobe Media Encoder, Adobe Genuine Service, Adobe Cold Fusion और Adobe Download Manager. So cyber security researcher ने विंडो डीएनएस सर्वर्स में एक नई वर्मेबल आरसी फ्लॉ ढूंढा है, जिसे कि 10 out of 10 on CVSS scale पर रेटिंग दी गई है। सो एमजीएम रिजॉर्ट्स के कस्टमर्स का डेटा लीक हो गया है, जिसमें कि 142 मिलियन कस्टमर्स शामिल हैं। सो ऐसी और न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें Instagram, Twitter, LinkedIn पर फॉलो कर सकते हैं।